और आपको बता दे के आस्ट्रेलिया के खेल जगत से बहुत ही दुखत खबर आ रही है कि आस्ट्रेलिया के स्टार और लेजेंडरी लेग स्पिनर शेन वॉन की आज हार्ट अटेक होने से मौथ हो गई है जी हाँ इस खबर के साथ ही पूरे खेल जगत में एक मातम का महौल बन गया है कई स्टार खिलाडियों ने शोशल मीडिया में शेन वॉन की तस्वीर डाल कर और टूटेर पर अपना दुख जाहिर किया आपको बता दे के आज हार्ट अटेक से ऑस्टेलिया के स्टार खिलाडी शेन वॉन ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया शेन वॉन ने 1992 में सिडनी में भारत के खिलाफ अपना टेस्ट डेबियो किया था और इसी साल न्यूजिलैंड के खिलाफ शेन वॉन ने अपना पहला एक दिवस्य मैच खिला था अपने 15 साल के इंटरनाशनल करियर में शेन वॉन 145 टेस्ट और 194 वंडे मैचों में आस्ट्रियाई टीम का हिस्सा रहे वहीं उन्होंने अपने वंडे करियर में 293 विकिट अपने नाम किया और टेस्ट क्रिकिट में 708 विकिट लेकर टेस्ट में सेकंड हाइस्ट विकिट टेकर बने 2007 में शेन वान ने अंतरास्टर क्रिकिट को अलविदा कह दिया और अपने क्रिकिट को फ्रंचाइज लीग मैचेज में जारी रखा आपको बता दे जहां शेन वान अपने लेग स्पिन से पूरी दुनिया का दिल जीत ले थे थे तो वहीं उनके लीडर्शिप को भी काफी पसंद किया जाता था आईपियल के पहले सीजन में शेन वान राजिस्तान रॉयल की कैप्टन भी थे और राजिस्तान रॉयल शेन वान की कप्तानी में ही आईपियल के पहले सीजन का चैंपियन बना था और आपको बता दे कि आस्ट्रेलिया के खेल जगत से बहुत ही दुखत खबर आ रही है कि आस्ट्रेलिया के स्टार और लेजेंडरी लेग स्पिनर शेन वान की आज हार्ट अटेक होने से मौत हो गई है जी हाँ इस खबर के साथ ही पूरे खेल जगत में एक मातम का महौल बन गया है कई स्टार खिलाडियों ने शोशल मीडिया में शेन वान की तस्वीर डाल कर और टूटेल पर अपना दुख जाहिर किया आपको बता देंकेाज हाट अटेक से अस्टेलिया के स्टार खिलाडी शेन वान ने इस दुन्या को अल्विदा कह दिया शेन वान ने 1992 में सिडनी में भारत के खिलाफ अपना टेस्ट डेबियो किया था वहीं उन्होंने अपने वन्डे करियर में 293 विकेट अपने नाम किया और टेस्ट क्रिकिट में 708 विकेट लेकर टेस्ट में second highest विकेट टेकर बने। 2007 में शेन वान ने अंतरास्टर क्रिकिट को अलविदा कह दिया और अपने क्रिकिट को फ्रंचाइज लीग मैचेज में जारी रखा आपको बता दे जहां शेन वान अपने लेग स्पिन से पूरी दुनिया का दिल जीत ले थे तो वहीं उनके लीडर्शिप को भी काफी पसंद किया जाता था IPL के पहले सीजन में शेन वान राजिस्तान रोयल की कैप्टन भी थे और राजिस्तान रोयल शेन वान की कप्तानी में ही IPL के पहले सीजन का चैंपियन बना था